आप सभी सादक और सादिका बेहन को मेरा सादर प्रणाम स्वीकार हो आज मैं कैसे चमतकारी अपसरा की साधना लेकर आए हूँ जिसे करने मातर से ये चमतकारी अपसरा आपको रातोरात करोड़ पती बना देगी यह चमतकारी अपसरा आपके बोलने से पहले आप जितना भी बोलोगे इसे पैसे लाने के लिए वो लाकर आपके पलत जपकने से पहले आपके समक्ष लाकर रख देगी इस चमतकारी अपसरा को सिद्ध ही इसलिए किया जाता क्योंकि यह पैसे लाकर देती है ये चमतकारी अपसरा इतनी माया भी है कि इतना पैसा आपको देगी, इतना पैसा देगी कि आप रख नहीं चिपाओगे इस चमतकारी अपसरा की साधना कोई भी सिद्ध कर सकता है और इस चमतकारी अपसरा का नाम है रुकमनी अपसरा जो की सिर्फ एक सु आठ बार मंत्र बोलती ही आपके समक्ष खरी हो जाएगी ये चमतकारी अपसरा और इस चमतकारी अपसरा क्या क्या करती है ध्यान से सुनिए ये अपसरा आपको मारन, मोहन, उचाडन, वसीकरन, अस्तंबन, बिद्यूसन, सांतिकरम सटकरम में सटकरम करती है और इसका सटकरम का कोई तोर नहीं है इसके सटकरम के आगे कोई भी सकती नहीं टिक सकती है क्योंकि यह सटकरम की बेताज बासा है यह जो अपसरा है इसको सटकरम में कोई नहीं हरा सकता और किसी को सटकरम में महरती बनना है बेताज बास्सा बना तो बस इस चमतकारी अपसरा का मंतर जाप कर लो फिर देखो चमतकार क्या होता है यह आपको सेयर मार्केट के बारे हैं बताती है कौन सा सेयर उपर जाने वाला है कौन सा सेयर नीचे आने वाला है यह आपको सेयर मार्केट के बारे हैं बताती है उसके स पता है हुआ नंबर एक लाख एक परसेंट ढंके की चोट पर सट्टे का नंबर खुलेगा ही खुलेगा आंक बंद करके आप लगा दीजिए आपको कोई पैसे से भरा गो डाउन है जिसको एक जगा से दूसरे जगा करना है बस आप चुटकी बजाओ आपका काम वहां हो जा या कोई फाइल एक जगा से दूसरे जगा करना या कोई इनपोर्टेंट डॉकुमेंट एक जगा से दूसरे जगा करना या कोई इनपोर्टेंट समान को एक जगा से दूसरे जगा करना बस आप पलक जपकाओ आपका काम हो जाएगा यह आपको जो गरा हुआ धन होता है औ सारा को आपको दे रहा हूं बस आप इसका मंदर जाप करके देखो फिर देखो चमतकार क्या होता है या आपको किसी का भी भूद बविस और बरतमान तीनों काल की ख़बर लाकर देदेगी कौन आने वाला है किसलीं आने वाला है उसके दिमाग में क्या चल रहा है उसके pocket में कितना रुपया है रुपय का नमबर क्या है नोट का नमबर क्या है सारा कुछ ये बता देती है सामने वाला का history geography biology सब आपके समख्ष ये रख देती है ये आपको गुब्त से गुब्त औसदी का ग्यान देती है ये आपको गुप्त से गुप्त आपको साधनाय सिखाती है गुप्त से गुप्त आपको अमल सिखाती है यह गुप्त से गुप्त अपसरा की साधना आपको सिद्ध करवाती है जो अपसरा का नाम कोई नहीं जानता है वो अपसरा, गुप्त से गुप्त अपसरा का भी साधना आप सिद्ध कर सकते हैं इसकी मदद से, उसके बाद में, यह आपको कोई मेरा भाई या बहन है, जिसमें आकरसन नहीं है, जो कोई लड़का या लड़की, कोई किसी से भी बात करने जाता है, चाहिए लड़का हो या काज भीगर जाता है, तो बस इस चमतकारी अपसरा का मंत्र जाप करके देखो, यह आपके स्वर में, यह आपके व्यक्तित्व में, यह आपके पुरे सरीड में इतना आकरसन डाल देगी, जो कोई भी लड़का, लड़की, इस्तरी, पुरुस, नर, नारी, किनर, किनरी, ब दे रहा है, लेकिन बार-बार दे रहा है, लेकिन वो सफलता उसको नहीं मिल रहा है, वो बार-बार फेल हो जा रहा है, पास नहीं हो पा रहा है, तो बस इस चमतकारी अपसरा को बोल कर देखो, यह आपने पलक जपकाया नहीं कि वहाँ पर लिस्ट में आपका नाम होगा, चाहे दुनीय कोई भी exam हो, चाहे exam हो, चाहे job का exam हो, कुछ भी हो, कोई मेरा बहाई या बहाई या बेहनि कि किसी को पैसा दिया हो, पैसा दे नहीं रहा है हो, केस कर दिया हो, जूटा तो आप केस जीड ज़िए होगा, आपका बिवा नहीं हो रहा तो आपका बिवा हो जाएगा आपका संतान नहीं हो रहा तो आपका संतान हो जाएगा आपका बिजनस नहीं चला तो बिजनस चलने लगेगा आपका जॉप नहीं है तो आपको जॉप मिल जाएगा आपको पैसो की जरूरत है इस चमतकारी अपसरा को बोल कर देखो यहाँ आपने पलक जब कायने की उतना पैसा आपके समक्स रखा हुआ मिलेगा यह चमतकारी अपसरा आपको इस दुनिया का बेताज बास्सा बना देती है लोगों के नजर में आपको यह भगवान बना देती है आपकी हर इक्षा चुटकी बिजाते यह चमतकारी अपसरा पूरी कर देती है जिन्दगी में जीने के लिए ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है जो यह अपसरा आपके से ना कर सके और यह अबसरा इतनी समतकारी अबसरा इतनी powerful अबसरा जिसके लिए कुछ भी करना मतलब कहते हैं नाम हुँंकीन नहीं है चुटकी वैजाया कि सामने वाला काम करेगा ही करेगा आपकी जो भी ख्वाई से आपकी जो भी इक्छा है वो चुट के बिजाते ही पूरी हो जाएगी ये चमतकारी अपसरा इतनी तागतवर है इतनी पावरफुल है स्वार परतम आपको क्या करना है ये साधना को सुकुर वार वारे दिन या तो मंगल वार वाले दिन आप कर सकते हो पहले आपको क्या करना है सुबा सुबा उटकर जाना है मिट्टी लेकर आना है मिट्टी लाने के बाद उसको क्या करना है आपको एक काच के बरतन में या का उं голос का कर ना है उसांस को सात बुंद उसके बाद में आपको 5 परकार का तेल उसको अक्षे पुतले का निर्मान लड़की का कर देना उसके बाद में उसको काले कपरे में लपेट के उसको सामने रख लेना है उसके बाद में आपको मंगल भार वाले दिन या शुकर बार वाले दिन आपको रात में क्या करना है। सादमें आपको क्या करना है अपना नामिका उली काटना है साथ भून खुन देना है फिर आपके समक्ष यह अपसरा खरी हो जाएगे और बोलेगी मुझे क्यूं बूलाया तो आप अपना तरीके से वचन ले सकते हो पहले मंत्र ध्यान से सुन लीजिए ओम एम स्रीम रुकमनी प्रिये तमे आगच्च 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 स्वाहा यह सादना एक लाग एक परसंट धंके की चोटपर सिद्ध होगा ही होगा सादना सिद्ध कीजिए अपना और दूसरे का भला कीजिए बुरा किसी काई मत कीजिए गुरुपरती प्रेम प्रति विश्वास बना कर रखे साधना एक लाक एक परसंट सिद्ध होगा ही होगा